हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं? उम्मीद करते हैं सारे दोस्त अच्छे होंगे। Avinash exam guru चैनल पे आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम लोग जो चर्चा करने वाले हैं वो है एक सितंबर 2022 के Current Affairs की। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में सारे Most Important Question आप लोगों के लिए लेके आए हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो हर एग्ज़ाम में ये सक्सेस आपको दिलाएगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें। कहते हैं जीवन का सबसे बड़ा गुरु वक्त होता है, क्योंकि जो वक्त सिखाता है वो कोई नहीं सिखा पाता। तो दोस्तों, ये तो सही बात है कि जब इंसान के ऊपर वक्त पड़ता है, कैसा भी वक्त पड़े, अगर हिम्मती इंसान होता है तो वो अपने वक्त को पार कर ले जाता है। चाहे तो वो आपके पढ़ाई से रिलेटेड हो, अगर आप कोई भी लक्ष्य बनाते हैं और उस वक्त के साथ पढ़ाई करते हैं, उसके साथ चलते हैं, तो आपको हमेशा ही सक्सेस प्राप्त होगी, आप हमेशा सफल होंगे। इसी के साथ दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। कहते हैं क्रिकेट, क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में 100-100 मैच खेलने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन हैं? तो वह दोस्तों विराट कोहली। विराट कोहली अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट इतिहास में पहले भारतीय और खेल के तीनों प्रारूपों में 100-100 मैच खेलने वाले विश्व के दूसरे खिलाड़ी बन गए हैं। अगस्त 2008 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पदार्पण करने के बाद से कोहली के नाम अब 102 टेस्ट और दो सौ बासठ एक दिवसीय मैचों के अलावा 100 टी ट्वेंटी इंडिया है। इस रिकॉर्ड के साथ पहले खिलाड़ी न्यूजीलैंड के बल्लेबाज रॉस टेलर हैं, जो हाल ही में सेवानिवृत्त हुए हैं। राष्ट्रीय औषधि मूल्य निर्धारण प्राधिकरण यानी कि एन पी पी ए किस केंद्रीय मंत्रालय से जुड़ा है? तो वह दोस्तों केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्रालय। केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्री मनसुख मांडविया ने राष्ट्रीय औषधि मूल्य निर्धारण प्राधिकरण के रजत जयंती समारोह को संबोधित किया है। एन पी पी ए रसायन और उर्वरक मंत्रालय के फार्मास्यूटिकल्स विभाग का एक संलग्न कार्यालय है। यह दवाओं के मूल्य निर्धारण और सस्ती कीमतों पर दवाओं की उपलब्धता और पहुंच सुनिश्चित करने के लिए एक स्वतंत्र नियामक के रूप में कार्य करता है। तो दोस्तों याद कैसे रखेंगे कि केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्री कौन है? तो दोस्तों मनसुख मांडविया। दोस्तों जो शरीर से हष्ट-पुष्ट होगा और जो सुखी होगा तो वही उसका मन भी सुख रहेगा। इसी से हम याद रखेंगे दोस्तों मनसुख मांडविया कौन है? केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्री।
किस खिलाड़ी ने 2022 में वी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप का खिताब जीता है? तो बात दोस्तों विक्टर एक्सेलसेन। डेनमार्क के विक्टर एक्सेलसेन ने टोक्यो में फाइनल में थाईलैंड के कुनालवुत विट विटिडर्स को हराकर अपना दूसरा बैडमिंटन विश्व खिताब जीता। 28 वर्षीय एक भी गेम गंवाए बिना फाइनल में पहुँचे, यह उनका सीजन का छठा खिताब है। दोस्तों जो विक्टर एक्सेलसेन है ये कहाँ के दोस्तों? डेनमार्क के। विक्टर एक्सेलसेन ने टोक्यो में फाइनल में थाईलैंड के पुनलावृत विटसन को हराकर अपना दूसरा बैडमिंटन विश्व कप जीता था। सुमंग लीला किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में आयोजित एक पारंपरिक त्यौहार है? तो बार दोस्तों मणिपुर। दोस्तों मणिपुर से रिलेटेड कल हमने एक क्वेश्चन भी डिस्कस किया था। तो दोस्तों एक लंथई करके एक खिलाड़ी थी जिन्होंने जूडो में एक किताब अपने नाम किया था, तो वो कहाँ की थी? वो भी मणिपुर की ही थी। तो पचासवां अखिल मणिपुर सुमंग लीला महोत्सव इक्कीस बाईस इम्फाल के उबोयमा सुमंग लीला सांगलेन में हुआ शुरू। इसके उद्घाटन समारोह में मणिपुर के राज्यपाल का ला गणेशन और मुख्यमंत्री एन वीरेंद्र सिंह शामिल हुए। सुमंग लीला मणिपुर में रंगमंच का एक पारंपरिक रूप है और महिला कलाकारों की भूमिकाएँ सभी पुरुष अभिनेताओं द्वारा निभाई जाती है और पुरुष पात्रों को महिला कलाकारों को द्वारा निभाया जाता है। तो दोस्तों जो मणिपुर है, मणिपुर के मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? एन वीरेंद्र सिंह। कौन है दोस्तों? एन वीरेंद्र सिंह। और राज्यपाल कौन है? लाल गणेशन। ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स के अनुसार हाल ही में कौन सा भारतीय व्यवसायी दुनिया का तीसरा सबसे अमीर व्यक्ति बन गया है? तो बात दोस्तों गौतम अडानी। भारतीय बिजनेस टाइकून गौतम अडानी हाल ही में दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति बने। वह दुनिया के दस सबसे धनी लोगों में शामिल एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने इस साल अपनी कुल संपत्ति में वृद्धि दर्ज करी है। एक सौ सैंतीस पॉइंट चार अरब डॉलर की कुल संपत्ति के साथ अडानी ने इस साल साठ पॉइंट नौ अरब डॉलर की बढ़त हासिल की है, जो शीर्ष 500 की सूची में शामिल किसी भी अन्य अरबपति से ज़्यादा है। किस संस्था परिषद ने competitive road map for India at the rate hundred report जारी की है? तो बात दोस्तों आर्थिक सलाहकार परिषद। किसने दोस्तों? आर्थिक सलाहकार परिषद। अगर लोग आप लोगों से कोई पूछ लेता है कि किस मतलब competitive road map for India at the rate hundred report कौन जारी करता है, तो बात दोस्तों आर्थिक सलाहकार परिषद।
किस भारतीय राज्य व केंद्र शासित प्रदेश ने राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों का उद्घाटन किया है? तो बात दोस्तों राजस्थान। राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? अशोक गहलोत। जोधपुर में एक महीने तक चलने वाले राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों का उद्घाटन किया। ग्राम ओलंपिक में पूरे राजस्थान के चवालीस हज़ार गाँव और तीस लाख लोगों की भागीदारी देखने की उम्मीद है। तीस लाख प्रतिभागियों में से नौ लाख महिलाएँ हैं। इन खेलों में volleyball, hockey, tennis ball tennis ball, cricket और खो खो शामिल है। किस शहर ने जैव विविधता को बचाने के लिए संयुक्त राष्ट्र सत्र की मेजबानी की है? तो बात दोस्तों न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में जैव विविधता को बचाने के लिए संयुक्त राष्ट्र सत्र का आयोजन किया गया। तो दोस्तों इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।